अक्सर लर्नर एज को लेकर कंफ्यूज रहते हैं और वे नहीं समझ पाते हैं कि एज का इस्तेमाल कहां कहां करना चाहिए। तो अगर आप भी वर्ड एज को लेकर कंफ्यूज रहते हैं तो आइए इस कंफ्यूजन को खत्म करते हैं। एज का इस्तेमाल हम चार जगह करते हैं। पहला, एज का प्रयोग क्योंकि यानी because के अर्थ में किया जाता है। दूसरा, एज का प्रयोग जब यानी व्हेन के अर्थ में किया जाता है। तीसरा, एज का प्रयोग जबकि यानी वाइल के जगह पर किया जाता है। धीरे धीरे होने वाले काम बताने के लिए एज का प्रयोग किया जाता है। यानी इन चारों जगह पर एज का इस्तेमाल किया जाता है। कैसे किया जाता है, आइए इस बात को एग्जाम्पल्स में बेहतर तरीके से समझें। एज का प्रयोग क्योंकि यानी because के अर्थ में किया जाता है। जैसा कि मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखा है और वो है I shall not go to shop, यानी मैं दुकान नहीं जाऊंगा, एज it is raining, क्योंकि बारिश हो रही है। यहाँ मेरे सेंटेंस में आया एज का मतलब है because, और ये दो अलग अलग सेंटेंसेस को जोड़ने का काम कर रही है, इसीलिए इसे कनेक्टर भी कहते हैं। अगर हम इसके दूसरे प्रयोग की बात करें तो वो ये है, एज का प्रयोग जब यानी व्हेन के अर्थ में किया जाता है। जैसा कि मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखा है, as I reach the station, यानी जब मैं स्टेशन पहुंचा, the train started, train चल दी थी या ट्रेन चलना शुरू हो गई थी। तो यह आप देख सकते हैं, यहाँ इस सेंटेंस में आया एज का मीनिंग है जब। यहाँ भी मेरे सेंटेंस में आया एज एक कनेक्टर का काम कर रहा है जो दो अलग अलग सेंटेंसेस को जोड़ रहा है। और यहाँ मैं आपको एक खास बात बता दूं, जब एज का इस्तेमाल हम सेंटेंस के शुरू में करते हैं तो जब हम दूसरा सेंटेंस शुरू करते हैं तो उसके पहले दिया जाता है कॉमा। लेकिन अगर हम एज का इस्तेमाल शुरू में नहीं करते हैं बल्कि दो सेंटेंसेस के बीच में करते हैं तो फिर कॉमा देने की जरूरत नहीं है। यानी अगर मैं चाहूं तो इस सेंटेंस को ऐसे भी बोल सकता हूं, as it is raining I shall not go to shop, यानी मैं दुकान नहीं जाऊंगा क्योंकि बारिश हो रही है। अब आप देख सकते हैं इस सेंटेंस में एज का इस्तेमाल सेंटेंस के शुरू में किया गया है, इसलिए जो दूसरा सेंटेंस शुरू हुआ है उसके पहले दिया गया है कॉमा। तो आप एज का इस्तेमाल सेंटेंस के शुरू में या सेंटेंस के बीच में कर सकते हैं। यह तीसरा इस्तेमाल है, एज का प्रयोग जबकि यानी वाइल के जगह पर किया जाता है। यानी जब हमें बताना हो कि कोई दो काम साथ साथ चल रहे हैं तो वहां भी हम एज का इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि यहाँ लिखा है, सीमा वाज कुकिंग, यानी सीमा खाना पका रही थी।
As Rita was doing dishes, जबकि रीता बर्तन धुल रही थी। यहाँ दोनों सेंटेंस के बीच में आया एज, जिसका मीनिंग है जबकि, और यहाँ एज के इस्तेमाल से ये पता चल रहा है कि कोई दो काम साथ साथ चल रहा था, यानी एक ही टाइम में कोई दो काम चल रहा था। अगर हम बात इसके चौथे इस्तेमाल की करें तो मैं आपसे कहूंगा धीरे धीरे होने वाले काम को बताने के लिए एज का प्रयोग करते हैं। यानी जब हमें एक ऐसा सेंटेंस बोलना हो जहां हमें बताना हो कि कोई काम धीरे धीरे होता है, तो वहां भी हम एज का इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि यहाँ मैंने एक एग्जाम्पल लिखा है और वो ये है, एज the sun rises, यानी जैसे जैसे सूरज उगा, the fog disappeared, कोहरा गायब हो गया। यहाँ इस सेंटेंस में बताया जा रहा है कि ये काम अचानक से नहीं हुआ बल्कि धीरे धीरे हुआ, यानी सूरज के निकलने का काम धीरे धीरे हुआ और फॉग यानी कोहरा खत्म होने का काम भी धीरे धीरे हुआ। तो इस तरह के सेंटेंसेस जहां बताते हैं कि कोई काम धीरे धीरे होता है, वहां भी हम एज का इस्तेमाल करते हैं। आइए कुछ और एग्जाम्पल्स देखें ताकि आप इस बात को शानदार तरीके से समझ सकें। As he is a bad boy, I will not talk to him. इस सेंटेंस का मीनिंग है मैं उससे बात नहीं करूंगा क्योंकि वह एक बुरा लड़का है। इस सेंटेंस में आया एज का इस्तेमाल क्योंकि यानी because की जगह पर किया गया है। यहाँ दूसरा एग्जाम्पल है, एज I reached there, यानी जब मैं वहां पहुंचा, the meeting was over, मतलब मीटिंग खत्म हो चुकी थी, यानी जब मैं वहां पहुंचा तो मीटिंग खत्म हो चुकी थी। इस सेंटेंस में आया एज का इस्तेमाल जब यानी व्हेन की जगह पर किया गया है। अगर हम बात तीसरे एग्जाम्पल की करें तो यहाँ लिखा है, I was teaching as the students were studying. इस सेंटेंस का मीनिंग है मैं पढ़ा रहा था जबकि विद्यार्थी पढ़ रहे थे। यहाँ मेरे सेंटेंस में आया एज का इस्तेमाल वाइल यानी जबकि की जगह पर किया गया है, जहाँ ये बताया जा रहा है कि कोई दो काम साथ साथ चल रहा था। यहाँ लास्ट एग्जाम्पल है, एज the light spread, यानी जैसे जैसे लाइट फैली या प्रकाश फैली, the darkness fail, यानी अंधेरा गायब हो गया या अंधेरा छट गया। यह मेरे सेंटेंस में एज का इस्तेमाल किया गया है क्योंकि यहाँ इस सेंटेंस में बताया जा रहा है कि कोई काम धीरे धीरे हुआ, यानी लाइट के फैलने का काम धीरे धीरे हुआ और उसी तरह से अंधेरा को छटने का काम या गायब होने का काम धीरे धीरे हुआ। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने बड़े शानदार तरीके से एज का इस्तेमाल सीखा।